हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ और अज के वाली वीडियो में हम देखने वाले है कि कैसा आप अपनी फायर बेस की एप के अंदर यूजर को ग्रेट कर सकते है या तो फिल वेरिफाय कर सकते है उसके मुबैल नमर के जरीए यानि उसे यहां पर एक OTP जाएगा और जब तक वो OTP क वेरिफाय नहीं करेंगा तब तब यहां पर साइन अप नहीं कर सकता यहीं चीज हमां आज देखने वाले है फ्रेंट्स पिछली वाली वीडियो में हमने देखा था कि यूजर के डेटा को डेटाबस के अंदर के स्टोर करना है आई होप आपको वीडियो पसंद आई होग कि चले तो बीना किस देरी काइज के कम हमारा स्टार्ट कर लेते हैं ओके तो यह देखें आपको चीज परकर समने पिछली वाली वीडियो में किया था यहां पर जैसे यूजर साइन अप होगा उसके तुरूंच बाद उसका डेटा यहां पर डेटाबस के अंदर स्टोर हो और हमें यहां पर वेरिफाई करना है फोन नमबर के साथ तो स्टी आप जाएंगे फोन ोके अब इसे चांडेणा है और उसे कर देणा है एनेबल और आपको यहां पर यह ज्यादा है तो स्टी आर पर चीए तो सम्ठील आपको यहां पर और यहां पर तीन यूजर अमने एड़ किये थे पिछली वाली वीडियो में, अब इसे करेंगे minimize, चलिए अब next यहां पर हमें एक और screen को add करना परेगा, जैसे कि यहां पर जाएंगे, और यहां पर नई screen को add करेंगे, for example यहां पर लिख देते है, mobile-verify-screen.js, चलिए अब simply य जितने भी navigation है, सबको यहां पर कर देते है, comment, अब next हमें यहां पर एक नई screen को add करना है, तो simply यहां पर लिख देते है, stack.screen, अब इस screen का नाम दे देते है, name, equal to, यहां पर लिख देते है, mobile-verification, अब इसके अंदर हमें यहां पर component पास करना है, तो यहां पर लिख देते है, component equal to यहाँ पर component को import करना परेगा तो simply यहाँ पर जाएंगे import और यहाँ पर लिख देते है mobile verification screen ओके यह import हो चुका है इसे को यहाँ पर हमें pass करना है mobile verification screen और इसके अंदर हमें यहाँ पर header नहीं चीए तो यहाँ पर option भी add करेंगे option equal to header zone इसे रखना है false चले अब simply करेंगे sayo अब यहाँ पर इसे और कर देते है और simply करेंगे sayo चले अब app को एक बार कर लेते है restart तो यह देखें आपर हमारी screen आ चुकी है अब इसके अंदर हमें क्या करना है यहाँ पर हमें दो input चीए तो simply आप import कर लेते है text input ओके अब यहाँ पर इसे निकल लेते है और सभी element को यहाँ पर एकदम center में लेके आते है style equal to flex1 justify content center और यहाँ पर आईगा align items और यह भी हमें रखना है center में अब इसके अंदर यहाँ पर text input करेंगे text input अब इसके निचे हमें यहाँ पर एक button भी add करना परेगा तो simply यहाँ पर जाएंगे और import कर लेते हैं button और यहाँ पर add कर लेते हैं button और इसका title रखेंगे title equal to यहाँ पर लिख देते है send otp और यहाँ पर इसको भी style देनी है तो यहाँ पर input को थोरी से style दे देते है style equal to border width और इसे रखेंगे to और simply करेंगे save görd okay अब क्या क्या की जगा पर Wat क्या लेते हैं चलिए यहां पर फोर इसी बोटम में marginate कर लेते है margin bottom 5 अब इसके अंदर placeholder भी add कर लेते है placeholder equal to यहां पर लिख देते है enter यो मोबाइल नंबर ओके अब simply करेंगे save ठीक इसे प्रकर से हम यहां पर इसे करना है copy paste है तो प्रखेस्ण के पारद यंप यहां पे क्लिक करेंगे सेन् एपने नंबर के-उपर वही ओटीप को एंटर करने के लिए इसके अंदर हम यहां पर एंटर करेंगे ओटी पी तो है तो margin-top, ओके तो यह दिखेंगे यहां पर complete हो चुका है, अब हमें क्या करना है, simply यहां पर दो function बना रहे हैं, तो यहां पर जाएंगे और यहां पर लिख देते हैं, const space send otp equal to, simply यहां पर anonymous function बना लेते हैं, इसके अंदर आएगा try catch, ठीक, इसे प्रकार से दूसरा function आएगा, const space submit otp equal to, इसे भी anonymous function बनाना है, तो simply यहां पर लिख देते हैं, अब simply करेंगे save, चलिए अब यहां पर send otp के उपर click करते हैं, send otp वाला function call होना चाहिए, तो simply यहां पर click करेंगे, और यहां पर लिख देते हैं, on press equal to, simply इस function को करना है call, जिसका नाम है send otp, copy, ठीक इसे प्रकार से यहां पर इसे करेंगे copy, और इस बटन के उपर click करते ही हमें यह submit otp वाला function call करना है, ओके चलिए अब next यहां पर हमें दो state बनाने परेंगे, एक इस input के लिए और दूसरा इस input के लिए, तो simply यहां पर उपर जाएंगे, और यहां पर import कर लेते है, use state, तो simply यहां पर लिख देते है use state, और यहां पर लिख देते है mobile number, और default इसे रखना है blank, ठीक इसे प्रकार से एक दूसरा use state, और यहां पर लिख देते है otp input, और default इसे भी रखना है blank, अब next यहां पर हमें एक और state भी चाहिए होगा, तो simply यहां पर लिख देते है use state, और यह state हमें क्यों चाहिए, जैसे कि हम यहां पर जैसे send otp का उपक्लिक करेंगे, तो इसके अंदर हम जो भी function call कर रहे है, वो हमें यहां पर बढ़ले में एक data देगा, उसी data का हमें यहां यहां पर store करना है, तो simply यहां पर लिख देते है confirm data और इसे भी यहां पर default रखना है blank, चले अब simply करेंगे sale, अब next यहां पर input के अंदर जाएंगे और यहां पर लिख देते है on change text और इसके अंदर जो भी value हमें मिलेगी, उसी को यहां हमें यहां पर state के अंदर store करवाना है तो यहां पर आएगा set mobile number और इसके अंदर इस value को कड़ो set ठीक इसे प्रकार से यहां पर दूसरे input में जाएंगे और यहां पर लिख देते है on change text equal to जो भी value आएगी, उसे हमें यहां पर set करवाना है set otp input इसके अंदर set कड़ो इसकी value, ओके तो यह देखें यहां पर simply करें यहां पर क्लिक करते हैं यह function call होगा तब हम यहां पर क्या करना है यह जो भी mobile number है उसे यहां पर पास करना है function के अंदर तो simply यहां पर लिख देते है const space response equal to await okay हमें यहां पर इसे asynchronous function बनाना परेगा async और यहां पर import करना परेगा import callibriket from firebase और यहां पर आएगा auth और यहां पर लिख देते है auth चले अब यहां पर जाएंगे और यहां पर लिख देते है await space auth और यहां पर आएगा function और यहां पर लिखना है dot signing with यह देख यहां पर phone नंबर है simply यहां पर जाना है आपको आपको और इसके अंदर यह देखो यहां पर पहले parameter में आपको pass करना है mobile number तो वह हमने यहां पर state के अंदर store कर रहा है तो simply यहां पर pass करेंगे mobile number और यहां पर करेंगे semi column अब इसके बाद हमें यहां पर एक response मिलेगा तो simply उसी response को हमें क्या करना है इस state के अंदर हमें करना है store तो simply यहां पर लिखेंगे set confirm data और इसके अंदर हमें store करना है response को अब जैसे यह आपर complete हो जाएगा प्लीज वेरिफाइट अब simply करेंगे semi column अब next यहां पर इसके simply करेंगे sayo अब next यहां पर इसे log के अंदर भी print करेंगे console.log और इसके अंदर response को print करना है अब next हमें क्या करना है simply यहां पर mobile number को enter करना है तो mobile number को enter करने के लिए simply आपको यहां पर एक pattern को follow करना है जैसे कि सबसे पेल आपको लिखना है plus उसके बाद आपको यहां पर country code लिखना है for example अगर आप यहां पर इंडिया से हो तो यहां पर आपको लिखना है 91 ठेकी से प्रकार से आपको अपको अपना country code लिखना है सबसे पहले उसके बाद ही आपका phone number लिखना है या तो फिर आप एक काम कर सकते हो यहाँ पर यह देखो यहाँ पर इसे करेंगे cut और यहाँ पर एक variable बना लेते हैं const mobile equal to double code के अंदर लिख देते हैं plus 91 और यहाँ पर concrete कर लेते हैं हमारे यह mobile number का state तो simply करेंगे save ओके तो यह देखो आपको चीज़ पर कर से आएगा जैसे कि यह देखो आप इसे निकल लेते हैं अब यहाँ पर जो भी number लिखोंगे वो automatically यहाँ पर इसके साथ concrete हो जाएगा ताकि यहाँ पर बार बार आपके यह लिखना ना परे अब यही mobile number को यहाँ पर कर देते हैं पास ओके तभी यहाँ पर मैं अपना number एंटर कर लेता हूँ आप भी अपना खुद का number यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं अब simply यहाँ पर send OTP का उपक करेंगे click और यहाँ पर console को करेंगे open ओके तो यह देखे यहाँ पर नई टैब open हो चुकी है और यहाँ पर यह वेरिफाइ करेंगे कि आप यहाँ पर रोबोट नहीं हो ओके तो यहाँ पर सक्सेस्पुली वेरिफाइ हो चुका है और यह देखे यहाँ पर message भी आ चुका है अब simply करेंगे OK के ऊपर click चुका है OK तो यहाँ पर कुछ प्रकर से काम करेंगा अब हमें यहाँ पर इस OTP को वेरिफाइ करना है तो वह जो भी OTPI होगा वह हमें यहाँ पर एंटर करना है और उसके तुरद बाद हमें यहाँ पर submit के उपर click करते ही उसे verify करना है तो यहाँ पर इसके उपर click करते ही यह function को लोगा तो इसके नीचे जाना है आपको और यहाँ पर लिख देना है और यहाँ पर लिख देना है और यहाँ पर स्पेस रिस्पोंस इकोल टू अवेट अब simply जाएंगे उपर और यह देखें यहाँ पर हमने जो भी data को यहाँ पर store करवाया है confirm data के state के अंदर उसी के अंदर से यहाँ पर हमें function को call करना है तो simply यहाँ पर लिखेंगे यह देखो यहाँ पर confirm data dot उसके अंदर एक method है जिसका नाम है confirm तो यहाँ पर लिख देते है confirm ओके और यह function आपको कहां मिलेगा यह देखो यहाँ पर जो भी हमें response मिल रहा है उसे यहाँ पर ध्यान से देखो यहाँ इसी के अंदर यह method है तो simply यहाँ पर function के अंदर यहाँ पर small bracket आएगा और इसके अंदर आपको क्या पास करना है इसके अंदर आपको यहाँ पे पास करना है utp तो simply यहाँ पर पास कर लेते है इसका state otp, input अब simply यहाँ पे नीचे जाएंगे और यहाँ पर लिख देते है console.log और इसके अंदर print कर लेते है the response और यहां पर लास्ट में alert message भी विखा देते है alert और यहां पर लिख देते है योर नंबर इस वेरिफाइड अब सिंप्ली करेंगे सेयर ओके तो यहां पर कुछ error आ रही है ओके तो यहां पर async आएगा अब सिंप्ली करेंगे save चले वापस यहां पर जाएंगे और यहां पर मुझे जो OTP आया है उसे यहां पर एंटर कर लेता हूँ जैसे कि मेरा OTP है 114422 चले अब सिंप्ली यहां पर जाएंगे और यहां पर submit को पकर करेंगे क्लिक ओके तो यहां पर यहां पर your number is verified आ चुका है और यहां पर आपको response में क्या मिल रहा है यह देखो यहां पर पूरा एक object मिल रहा है जिसके अंदर यहां पर user की ID आ चुकी है उसका mobile number और यह सारी चीज़े यहां पर आपको response में मिल रहे है यहां यहां पर आपका user successfully create हो चु ओके तो अगर आपको यहां पर इसके बार में और information चीए तो simply आपर internet के उपर चले जाओ और यहां पर simply search करो react native firebase और करो enter अब यहां पर आपको जाना है पहली website के उपर जिसका domain है rnfirebase.io अब यहां पर simply जाना है नीचे और यहां पर आपको authentication के अंदर यहां पर मिल जाए और यहां पर थोरा सा नीचे जाएंगे और यहां पर आपको पूरा का पूरा code मिल जाएगा friends simply आपको यहां पर इसे ही verify करना है और इसके बार में जादा जानना है तो यहां पर पूरा documentation मिल जाएगा आपको I hope आपको यह समझ में आगया होगा अब next इसका जो भी data आपको हुआ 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 हुआ